दोस्तों ये हमारे लेक्चर का दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हम लोगों ने अभी रिसेंटली चाइना और इंडिया के बीच में जो अभी कंडीशन बनी हुई है बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर, उसके बारे में डिटेल में सारी बातें जानी, कहां कहां पर क्या कंडीशन है, क्या सिचुएशन है और किस तरीके से आज के डेट में दोनों किस कगार पर दोनों खड़े हुए हैं। अब यहां पर सेकंड पार्ट आप लोगों के सामने है, इसमें इंडिया और नेपाल के रिलेशन के बारे में बात करूंगा। तो डिटेल में यहां पर हम लोग चीजें समझेंगे, एक एक कर कर सारी बातें यहां पर जानेंगे। थोड़ा सा आप लोगों को हिस्ट्री में लेकर चलूंगा, लगभग 200 साल पहले वहां से लेक्चर को उठाकर लेकर चलूंगा। इससे आप लोग हिस्ट्री अगर समझ पाएंगे तो ही आप लोग आगे आज के डेट में जो करंट सिचुएशन है उसके साथ में कोरिलेट कर पाएंगे और वहीं से ही आप लोगों के माइंड में कंप्लीट क्लैरिटी आएगी। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to study lover family. अगर ये लेक्चर आप लोगों को देखने के बाद में लगे कि हाँ इसकी पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगी वो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा हिस्ट्री में लेकर चलता हूं। यहां पर चलते हैं जब हमारी कंट्री अंग्रेजों के अंडर में थी, अंग्रेजों के गुलाम आप लोग बोल सकते हैं, उस टाइम की बात हम लोग करते हैं। तो यानी कि लगभग 1800 जो यहां पर टाइम ड्यूरेशन था उस टाइम पर आप लोगों को लेकर चलता हूं। इस टाइम ड्यूरेशन में एक वॉर हुई उस टाइम पर जब हमारी कंट्री में अंग्रेज रूल किया करते थे। अंग्रेजों की एक प्रवृत्ति थी कि अपना जो भी एरिया है उसको बढ़ाना है, ज्यादा से ज्यादा एरिया पर कंट्रोल करना है। तो उसके चलते यहां पर जो लड़ाई हुई उसको बोला गया यहां पर एंग्लो एंग्लो नेपाल वॉर। तो एंग्लो नेपाल वॉर जो थी यहां पर ये 1814 में हुई। इस वॉर के तहत यहां पर अपने अंदर नेपाल को एक तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की गई जो ब्रिटिश इंडिया यानी कि अंग्रेजों के द्वारा। फिर ये जो लड़ाई थी ये दो सालों तक चली और दो साल कंप्लीट हुए यहां पर, ये हुआ फिर 1816 में। तो 1816 में जब दो साल कंप्लीट हुए तो आप लोगों ने पास्ट में ही पढ़ा होगा, जब भी कोई लड़ाई कंप्लीट होती थी तो कोई ना कोई ट्रीटी साइन की जाती थी, ट्रीटी में कुछ ना कुछ लेन देन होता था। तो ऐसी एक ट्रीटी हुई यहां पर जो इंडिया और नेपाल आज के डेट में आप लोग बोल सकते हैं, या फिर उस टाइम पर ब्रिटिश इंडिया या फिर नेपाल आप लोग बोलिए। तो उस टाइम पर यह ट्रीटी का नाम दिया गया Treaty of Sagauli. तो 1816 की ये ट्रीटी थी। तो डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से बन सकता है, Treaty of Sagauli किसके बीच में थी? तो ये थी नेपाल और ब्रिटिश इंडिया के बीच में। ये जो ट्रीटी थी जब यहां पर साइन की गई तो इस ट्रीटी के तहत यहां पर नेपाल की बाउंड्री को डिफाइन किया गया। तो नेपाल की जो बाउंड्री थी जब उसको डिफाइन किया गया तो उसमें दो इंपॉर्टेंट रिवर के द्वारा काफी बड़ा रोल प्ले किया गया। पहले तो आप लोग एग्जैक्ट नेपाल की लोकेशन देखिए, यह है नेपाल, ऊपर है यहां पर चाइना और नीचे है इंडिया, यानी कि नेपाल, इंडिया और चाइना के बीच में एक सैंडविच है। हमारी कंट्री का उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, इसी के साथ में वेस्ट बंगाल और सिक्किम, पांच राज्य नेपाल को टच करते हैं। तो जब अंग्रेजों के द्वारा यहां पर बाउंड्री को डिफाइन किया गया तो एक साइड में बोला गया वेस्टर्न साइड में जो नेपाल की बाउंड्री होगी वो होगी काली रिवर, याद रखिएगा इसके बारे में अभी डिटेल में आगे बात करूंगा। और सेकंड जो यहां पर जो ईस्टर्न बाउंड्री होगी यहां पर इसको बोला गया Mechi river, M E C H I. तो ये बाउंड्री हो गई यहां पर बेसिकली, यानी कि रिवर के साथ साथ में यहां पर दोनों की बाउंड्री चलेगी। तो ये डिफाइन किया गया यहां पर सगोली ट्रीटी के द्वारा, जो कि 1816 में यहां पर देखने को मिली।
पर लेकिन जो ईस्टर्न बाउंड्री थी वो तो कंटिन्यूअसली सही तरीके से अपना काम करती रही, जो वेस्टर्न बाउंड्री थी यहां पर क्वेश्चन मार्क लगने लगा काली रिवर को लेकर। रीजन क्या था? रीजन ये था काली रिवर का ओरिजिन पॉइंट, आखिर काली रिवर कहां से ओरिजिन हो रही है। एक बात और बता दूं यहां पर सगोली ट्रीटी के तहत, सगोली ट्रीटी के तहत यहां पर सिक्किम और इसी के साथ में जो दार्जिलिंग वाला एरिया है जो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, और सिक्किम ये भी यहां पर अंग्रेजों से, अंग्रेजों के द्वारा यहां पर एक तरीके से छीन लिए गए थे, जो नेपाल का किंगडम हुआ करता था जिसको किंगडम ऑफ गोरखा कहा करते थे। यानी कि एक सगोली ट्रीटी जो हुई थी वो ब्रिटिश इंडिया और किंगडम ऑफ गोरखा के बीच में आप लोगों को देखने को मिली। तो उस ट्रीटी के बारे में यहां पर मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं। तो यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह है, जब ये ट्रीटी आप लोगों को यहां पर देखने को मिली तो इस ट्रीटी में यहां पर कई सारी बाउंड्री जो थी वो डिफाइन की गई और उन्हीं को आज तक कहीं ना कहीं मोटे मोटे तौर पर हम लोग फॉलो कर कर चल रहे हैं। तो जैसा मैंने आप सभी लोगों को बताया, सबसे पहले यहां पर अगर हम लोग बात करते हैं कि पर्टिकुलर जो वेस्टर्न बाउंड्री है उस पर क्वेश्चन मार्क लगा, ईस्टर्न बाउंड्री आज की डेट तक भी यहां पर कंटिन्यू ऐसे ही चल रही है। तो आइए सबसे पहले हम लोग फोकस देते हैं यहां पर काली रिवर पे आखिर क्या डिस्प्यूट है। पर लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को पूरा करंट में लेकर चलता हूं, फिर यहां पर थोड़ा सा बैक में आएंगे तो आप लोग इसको कोरिलेट अच्छे से कर पाएंगे। तो क्या क्या है चीजें उसको आप लोग देखिए। अभी रिसेंटली नेपाल के द्वारा एक न्यूज निकल कर आई, यहां पर बोला गया लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा ये नेपाल का पार्ट है और नेपाल अपने मैप में इसको शो कर रहा है, यानी कि नेपाल यहां पर इसको अपने मैप में शो करेगा। और यहां पर आज की डेट में ये पार्ट जो है वो इंडिया के मैप के अंदर शो किया जाता है। तो नेपाल ने यहां पर इसके चलते गुस्सा दिखाया कि ये इंडिया का पार्ट नहीं है, ये नेपाल का पार्ट है। आखिर करंट की सिचुएशन कब से स्टार्ट हुई, तो पहले आप लोग ये भी समझिए कि करंट में जो यहां पर ये दोनों आमने सामने आकर कब खड़े हुए। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जब आर्टिकल 370 के साथ में चेंज किया गया तो उस टाइम पर यहां पर हमारा नया मैप तैयार किया गया। तो नए मैप में हम लोगों ने यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया को अपनी कंट्री के अंदर दिखाया। तो उस टाइम पर भी नेपाल में यहां पर बातें बोली गई कि ये सही नहीं है, ये हमारा एरिया है। दूसरी यहां पर प्रॉब्लम तब निकल कर आई जब हमारी कंट्री में यहां पर एक रास्ता बनाया गया और ये जो रास्ता बनाया जा रहा था कैलाश मानसरोवर की यात्रा को आसान करने के लिए ये रास्ता बनाया जा रहा था। तो हमारी कंट्री के जो यहां पर जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा ये रास्ता कंप्लीट किया गया। तो उस टाइम पर यहां पर इसके बारे में बात की, नेपाल ने बोला कि हमसे पूछे बगैर यहां पर इंडिया कंस्ट्रक्शन कैसे कर सकते हैं, ये तो हमारा पार्ट है। तो काला पानी, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख, पहले आप लोग इसको एक बार मैप में देखिए तभी आप लोग समझ पाएंगे कि एग्जैक्ट कंडीशन इसके पीछे क्या है। तो इसके लिए जो सबसे ज्यादा जो ट्रेंडिंग मैप है आज के में, ये कई बार आप लोगों ने देखा होगा, न्यूज चैनल के ऊपर भी इसको दिखाया जा रहा है। तो ये है यहां पर लिम्पियाधुरा, ठीक है, यहां पर ये हो गया काला पानी, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर लिपुलेख। तो ये पर्टिकुलर जो रीजन है यहां पर, तो नेपाल बोलता है कि ये एरिया जो है वो मेरा है, इंडिया बोलता है कि ये जो एरिया है ये मेरा है। अब देखिए यहां पर कंडीशन क्या है, जैसे कि ब्रिटिश इंडिया के द्वारा बताया गया था कि जो काली रिवर है उसका बॉर्डर यहां पर माना जाएगा। अब बेसिक कंडीशन क्या हो गई, काली रिवर के ऊपर कंडीशन बन गई। तो उसके लिए आप लोग इसको समझिए, ये आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। आप लोगों को मैंने कई बार पहले पढ़ाया नाइल रिवर के बारे में। नाइल रिवर कहां पर है?
नाइल रिवर है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर में। तो अफ्रीका में जो ये नाइल रिवर है, एक तो लेक विक्टोरिया से निकल कर आती है और एक साइड में लेक टना से निकल कर आती है। तो लेक विक्टोरिया से जो रिवर निकलकर चलती है उसको बोलते हैं व्हाइट नाइल, और ब्लू रिवर से जो निकलकर चलती है ब्लू नाइल यहां पर इसको बोलते हैं। तो ये लेक टना से निकलकर चलती है और दोनों जाकर खार्तूम में मिल जाती है और फिर आगे ये रिवर चल पड़ती है। तो ये आगे चलकर फिर क्या होता है, फिर मेडिटेरेनियन सी में जाकर गिर जाती है। तो कुछ ऐसे ही फंडा आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। ये जो काली रिवर है यहां पर, ये काली रिवर जो नेपाल बोलता है, काली रिवर जो है वो लिम्पिया धुरिया से यहां पर ओरिजिनेट होती है, ठीक है। पर लेकिन जो इंडिया बोलता है, इंडिया बोलता है कि वो यहां से ओरिजिन होती है, ठीक है। तो यानी कि कहने का मतलब यहां पर ये, ये बोलता है कि ओरिजिन पॉइंट ये है। अगर ओरिजिन पॉइंट ये है काली रिवर का, तो उसके हिसाब से ये सारा रीजन जो है, जो लगभग 400 स्क्वायर किलोमीटर का है, ये किसके अंडर आ जाएगा, ये नेपाल के अंडर आ जाएगा। अगर इंडिया के हिसाब से मानते हैं तो ये नेपाल के अंडर नहीं आएगा, ये इंडिया के अंदर आएगा। तो कंडीशन यहां पर दोनों देखने को मिलती हैं। आप लोग इस वाले मैप को थोड़ा सा देखिए और ज्यादा क्लैरिटी आप लोगों के माइंड में यहां पर आएगी, ठीक है। तो यहां पर ये वाले अगर बाउंड्री माने तो यहां पर ये वाला रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये हो गई महाकाली रिवर। और अगर ये वाली बाउंड्री माने यहां पर तो ये वाला यहां पर देखने को मिलेगा। अब आखिर नेपाल यहां पर गुस्सा क्यों है? नेपाल यहां पर यह बोल रहा है कि 1816 के अंदर में जब यहां पर Treaty of Sagauli साइन हुई थी तो उस टाइम पर जो अंग्रेज थे, अंग्रेजों के द्वारा स्टार्टिंग में तो बोला गया ये वाली बाउंड्री है, क्योंकि अंग्रेजों को लगा कि ये कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है नहीं, तो इन्होंने यहां पर इसको बाउंड्री मान लिया गया उस ट्रीटी के तहत। पर लेकिन आगे चलकर अंग्रेजों के द्वारा अपना स्टैंड चेंज कर दिया गया और अंग्रेजों को लगा कि चाइना के साथ में रिलेशन करने के लिए ये काफी इंपॉर्टेंट एरिया है, तो उन्होंने फिर बाउंड्री को यहां पर चेंज कर दिया और यहां पर इसको बाउंड्री मान लिया गया। और आप लोगों को पता है कि जब राजा रजवाड़े हुआ करते थे उनको इन सब चीजों से ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता था, थोड़ा बहुत एरिया इधर उधर हो जाए तो वो इससे ज्यादा फोकस नहीं देते थे, वो अपनी अय्यासी में ज्यादा एंजॉय क्या करते थे, तो ये उनकी कंडीशन रहती थी। तो जब से लेकर यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये यहां पर ब्रिटिश इंडिया ने फिर ये इसको मानना अपना एरिया स्टार्ट कर दिया। यानी कि लगभग अगर आप लोग बात करें, ये बात की जा रही है 1860 से लेकर, ठीक है, 1860 से लेकर 1947 तक जब तक इंडिया आजाद हुआ तब से लेकर यहां पर ये पर्टिकुलर बाउंड्री यहां पर मानी जा रही है। यानी कि सगौली ट्रीटी से हटकर फिर इसको बाउंड्री यहां पर मान लिया गया और ये चीजें यहां पर चली हुई आ रही थी। तो तब से लेकर आज तक का ये जो रीजन है ये इंडिया के कंट्रोल में है। और देखिए आप लोगों को पता है तब से लेकर जो नेपाल भी फिर आगे चलकर अपने यहां पर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई नेपाल के अंदर में नाइनटीन नाइंटीज में। उससे पहले यहां पर राजा रजवाड़े हुआ करते थे, वो अपने हिसाब से लाइफ को एंजॉय कर रहे थे, तो उन पर कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा था कि बाउंड्री को इंडिया यानी कि जो ब्रिटिश इंडिया है ये माने या फिर ये माने। और वैसे भी ये ऐसा एरिया है उबड़ खाबड़, यहां पर कोई ज्यादा इंपैक्ट इसको लेकर नहीं चल रहा था। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने किया कि हाँ कोई नहीं ब्रिटिश इंडिया रख ले इसको, हमें हमें कोई फर्क नहीं इससे पड़ रहा है। तो तब से लेकर अब तक का ये सारा एरिया जो है वो यहां पर इंडिया के कंट्रोल में है।
अब आप लोगों को पता है जैसे जैसे पैटर्न चेंज होता है वैसे वैसे चीजें चेंज होती है। आगे आगे जैसे जैसे चीजें बढ़ी, अब नेपाल जो था वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनी। डेमोक्रेटिक कंट्री बनने के बाद में यहां पर जनता के द्वारा चुनकर रूल आया, तो वहां पर उन्होंने इस मैप के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाना स्टार्ट कर दिया। कई बार पहले भी वो यहां पर इसके बारे में बातें करते रहते हैं। एक बार इंडिया और चाइना के बीच में यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया में जो पास है उसको लेकर बोला गया कि हम लोग यहां पर आपस में व्यापार बढ़ाएंगे। तब भी नेपाल ने इंडिया के खिलाफ भी और चाइना के खिलाफ भी प्रोटेस्ट किया, बोला ये हमारा एरिया है, आप लोग यहां पर इंटरफेयर इस तरीके से नहीं कर सकते। तो यानी कि कहने का मतलब यह है कि चाइना के भी खिलाफ में जाकर खड़ा हो गया यहां पर जो नेपाल, और उसके द्वारा बोला गया कि इस तरीके से आप लोग यहां पर ये इसके अंदर कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। यानी कि अगर आज की डेट में बोला जाए तो नेपाल और नेपाल की जो सारी पार्टी है वो एक एक तरीके से एक जो तराजू के पलड़े में आकर खड़ी हो गई है। और यहां पर कहीं ना कहीं इसको और ज्यादा जो बढ़ाया जा रहा है वो नेपाल की जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसके द्वारा इसको ज्यादा बढ़ाया जा रहा है। इसी के चलते जो नेपाल और इंडिया के जो लोग थे वो ट्विटर पर आए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आए और प्रोटेस्ट करने लगे, सड़कों पर भी उतरे काफी नेपाली लोग, और उनके द्वारा यहां पर यह बोला गया हम अपना ये जो एरिया है हम इसको वापस लेकर रहेंगे। इसी के चलते यहां पर जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी बोल दिया यहां पर साफ नजरों में एक तरीके से आकर कि ये एरिया मेरा है और हम लोग इसको लेकर रहेंगे। उन्होंने तो यहां पर इतनी खतरनाक हरकतें तक बोल डाली यहां पर कि जो इंडियन वायरस है वो ज्यादा खतरनाक है चाइनीज वायरस के कंपेयर में। यानी कि यहां पर ये ये बातें भी इनके द्वारा बोल दी गई, जबकि हम लोग यहां पर हेल्प कर रहे हैं, यहां पर नेपाल के लिए हम लोगों ने कई चीजें यहां पर प्रोवाइड कराई। और नेपाल ने यह भी आरोप लगा दिया इसी ड्यूरेशन में कि नेपाल के अंदर जो कोरोना वायरस फैलाया जा रहा है वो इंडिया के द्वारा यहां पर कोरोना वायरस फैलाया जा रहा है। पहले तो हमारी कंट्री के द्वारा मैप नया लाया गया आर्टिकल 370 में चेंज होने के बाद में, फिर जब यहां पर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जब कंस्ट्रक्शन किया गया कैलाश मानसरोवर की यात्रा को सुगम बनाने के लिए, और यह बोला गया कि लगभग एक साइड से यहां पर तीन दिन, दोनों साइड से मिलाए तो पांच से छह दिन का रास्ता कम हो जाएगा। नॉर्मली हमारी कंट्री के जो श्रद्धालु हैं उनको काफी फायदा होगा। तो नेपाल ने यहां पर बोला कि यहां पर ये एरिया मेरा है और आप लोगों को यहां पर इस तरीके से कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहिए। तो काफी लार्ज स्केल पर प्रोटेस्ट हो गया। तो आखिर ये प्रोटेस्ट इतना कैसे बढ़ गया? तो कई सारे लोग इसके लिए यह भी बोल रहे हैं कि नेपाल के अंदर जो कम्युनिस्ट आज के में पार्टी है ना, वो अपना जो नाकामी है उसको छुपाने के लिए, अपनी जो हरकतें हैं उसको दबाने के लिए ऐसी हरकतें कर रहे हैं। आप लोगों ने पास्ट में भी देखा होगा कि जब जब कोई ऐसी कंडीशन बनती है तब तब पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, कुछ ऐसे मुद्दे उठाकर लेकर आती है जिससे जो मेन मुद्दा है उससे भटकाया जा सके। तो वही हरकतें यहां पर कहीं ना कहीं आज के डेट में जो नेपाल की पॉलिटिकल पार्टी कर रही है, ऐसे भी यहां पर कई सारी बातें कई सारे लोगों के द्वारा बोली गई। तो जो यहां पर लिपुलेख पास है ये इंडिया के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर एक तो ट्राई जंक्शन पर है यहां पर ये ये इंडिया को कनेक्ट करता है यहां पर, खासकर अगर बात करें चाइना के साथ में, और नेपाल का भी यहां पर पार्ट आप लोगों को देखने को मिल जाता है।
तो एग्जैक्ट लोकेशन मैंने अभी आप लोगों को दिखाई, फिर से आप लोग इसको देख लीजिए ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके। ये एक मैप है, आप लोग यहां पर देखिए, ये पर्टिकुलर रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर चाइना हो गया, ये इंडिया हो गया और ये हो गया नेपाल। तो ये ट्राई जंक्शन पार्ट है यहां पर, जिसकी वजह से यहां पर ये कंडीशन आप लोग यहां पर समझ रहे हैं। तो दोनों ही कंट्री यहां पर बोल रही है कि ये मेरा एरिया है। इस मैप में इसको और ज्यादा क्लियर आप लोग लिख सकते हैं। यहां से होकर जैसे हम लोग यहां पर ये मानसरोवर लेक से देख सकते हैं, कैलाश मानसरोवर की जो यात्रा जाती है यहां से थोड़ी आसान पड़ जाती है, वरना सिक्किम और यहां से आप लोगों को देखने को मिलेगा दूसरी साइड से यहां पर होकर जाते हैं तो रास्ते बड़े उबड़ खाबड़ हैं, तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम लोगों को फेस करनी पड़ती है। तो इसीलिए ये बोला गया कि ये रास्ता थोड़ा सा आसान रहेगा और यहां से हम लोग जाएंगे तो आसानी से अपनी मंजिल तक यहां पर पहुंच के आएंगे। पर लेकिन आज की डेट में यहां पर जो कंडीशन बन रही है वो बिल्कुल कंप्लीटली प्रोटेस्ट की कंडीशन है यहां पर। अगर पास्ट में आप लोग देखें तो इंडिया और नेपाल के जो रिलेशन है वो काफी सुगम रहे हैं, काफी अच्छे रहे हैं, जिसके चलते बहुत सारे नेपालीज लोग जो हैं वो आज के डेट में आप लोगों को अपनी कंट्री की आर्मी के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। पर लेकिन फिलहाल जो एट प्रेजेंट कंडीशन जो चल रही है वो काफी खतरनाक सिचुएशन यहां पर क्रिएट कर रही है दोनों कंट्री के रिलेशन के बीच में। अच्छा, अगर आप लोगों से पूछा जाए यहां पर एग्जैक्टली यहां पर आप लोग इसका क्या सॉल्यूशन देना पसंद करेंगे, यानी कि एक तरीके से आप लोग ये देखिए, अगर आप लोग इसको वैसे देखें, यानी कि कागज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें इसको कि हाँ, जो अगर हम लोग नेपाल के साथ में जो ब्रिटिश इंडिया के द्वारा ट्रीटी मानी गई थी तो ये बोलेंगे कि हाँ सगोली ट्रीटी के हिसाब से अगर चलें तो यहाँ पर ब्रिटिश के द्वारा धोखा किया गया, ये जो पार्ट है ये सगोली ट्रीटी के हिसाब से अगर चलें तो ये नेपाल का पार्ट माना जाता है। पर लेकिन आज के हिसाब से अगर आप लोग चलें, उस टाइम से अगर अब तक आप लोग देखें 1860 से लेकर 1947, तो अगर आज तक आप लोग चीजों को प्रॉपर वे में देखेंगे तो कभी भी इसके बारे में कोई बात नहीं की गई, यानी कि ये इंडिया का पार्ट है, इंडिया ही इसको यूज कर रहा है, इंडिया ही कंस्ट्रक्शन कर रहा है। और इवन 1962 की जो वॉर थी यहां पर इंडिया के द्वारा यहां पर आर्मी को डिप्लॉय कर दिया गया था। तो उस टाइम पर यहां पर इंडिया के द्वारा मोनार्क से पूछा गया था कि क्या आर्मी डिप्लॉय कर दें, यहां पर कोई दिक्कत तो नहीं है, तो उस टाइम पर उनके द्वारा भी अलाउ कर दिया गया था हमारी कंट्री की सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए। तो तब से लेके आज तक हमारी कंट्री की आर्मी भी यहां पर डिप्लॉय हो रखी है। तो इससे यह भी यहां पर है कि आप लोग समझ सकते हैं कि हमारी कंट्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट यहां पर यह पार्ट हो जाता है और हमारी कंट्री के लिए स्ट्रेटेजिकली भी काफी इंपॉर्टेंट है। हम लोग चाइना के ऊपर भी यहां पर नजर इसकी वजह से रख पा रहे हैं। तो अगर यहां पर आज की डेट में ये एक तरीके से जैसे हम लोगों ने काफी लार्ज स्केल पर अपना जो बॉर्डर है डिस्प्यूट था खासकर बांग्ला के बांग्लादेश के साथ में, वो हम लोगों ने अभी उसका सॉल्यूशन निकाला। पर लेकिन क्या इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर हम लोग इतने यहां पर ढीले पड़ सकते हैं कि यहां पर ये पर्टिकुलर एरिया हम लोग यहां पर नेपाल को दे दें? तो आज की डेट में हमारी कंट्री में जो इंडिया इसको क्लेम करता है तो ये बोलते हैं इंडिया की हमारी कंट्री में पिथौरागढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड के अंदर उसका पार्ट है यहां पर, ठीक है। तो यहां पर हमारी कंट्री में अगर इसको माना जाए तो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट का पार्ट है। अगर नेपाल में इसको माना जाए तो ये धारचूला डिस्ट्रिक्ट जो नेपाल के अंदर में है, जो मैंने अभी आप लोगों को यहां पर भी दिखाया था, तो नेपाल बोलता है कि हमारा जो धारचूला डिस्ट्रिक्ट है उसका ये पार्ट है और ये कंप्लीटली ये मेरी लोकेशन के अंदर में आता है। तो इस चीज को लेकर दोनों के बीच में डिस्प्यूट यहां पर काफी लंबे समय से यहां पर चल रहा है। बार बार जो नेपालीज पार्टी है वो यहां पर इसको लेकर बार बार यहां पर जब भी उनको कोई प्रॉब्लम होती है तो इस मुद्दे को कई बार उठाते हैं। और खासकर आप लोगों को पता है 2015 से इंडिया और नेपाल के बीच में जो रिलेशन है वो काफी टफ हो गए। खासकर अर्थक्वेक देखने को मिला, उसके बाद में यहां पर जो ब्लॉकेड लगा तो काफी सारा जो इसेंशियल सामान था वो यहां पर नेपाल के अंदर नहीं पहुंचा पाए। क्योंकि अगर आप लोग नेपाल को प्रॉपर मैप के थ्रू देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा कि एक सैंडविच कंट्री है यहां पर इंडिया और चाइना के बीच में। तो यहां पर कुछ भी अगर जाना होता है तो या तो यहां पर वेस्ट बंगाल के थ्रू या फिर बांग्लादेश के थ्रू, ये बेसिकली लैंड है यहां पर एक तरीके से जो कि सी के साथ में जाकर कनेक्ट करते हैं। तो कहीं से भी यहां पर प्रॉपर वैसे रास्ता इसको देखने को नहीं मिलता है। इसीलिए चाइना यहां पर काफी ज्यादा नेपाल में इन्वेस्टमेंट कर रहा है ताकि ऑल्टरनेटिव रूट यहां पर प्रोवाइड कराया जा सके। तो 2015 के बाद में जो कंडीशन बनी वो सिचुएशन कुछ ऐसी होगी कि ऑल्टरनेटिव रूट यहां पर देखने को मिला चाइना के द्वारा, और चाइना यहां पर चाह रहा है कि अब नेपाल की जो डिपेंडेंसी है वो चाइना के ऊपर रहे। कई सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि यहां पर चाइना की वजह से भी यहां पर ये हो सकता है। देखिए डायरेक्टली तो ये मानना थोड़ा सा टफ है कि चाइना की वजह से हो रहा है, पर लेकिन जिस तरीके से कम्युनिस्ट पार्टी है आज के डेट में यहां पर और चाइना के अंदर भी, तो देखिए थोड़ा बहुत तो यहां पर एक तरीके से दोनों इस पर सहमत होते ही हैं, क्योंकि चाइना भी आज के में यही चाहता है कि जो जो भी इंडिया के अच्छे अच्छे रिलेशन है वो सब इंडिया से दूर हट जाएं। तो कहीं ना कहीं चाइना भी चाहता है ये, पर लेकिन नेपाल के अंदर भी अगर देखें सारी पॉलिटिकल पार्टी एक जगह इकट्ठी हो गई है, तो उस मुद्दे से अगर देखें तो यहां पर नेपाली उसको बोल रहे हैं कि जो सगोली ट्रीटी है, जो सगोली स्टार्टिंग में ट्रीटी साइन की गई थी उसके हिसाब से पार्ट को मानो, तो उस स्थिति उस तरीके से अगर मुद्दे को देखा जाए तो ये हमारे लिए काफी टफ पड़ जा रहा है नेपाल की साइड से। बाकी छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को मैं यहां पर इसके बारे में बता देता हूं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा यहां पर जब कंस्ट्रक्शन किया गया तब यहां पर प्रोटेस्ट देखने को मिला। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन हमारी कंट्री में एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यहां पर बॉर्डर एरिया में डेवलपमेंट का काम करती है, और ऐसा नहीं है कि हमारी ही कंट्री में काम करती है। ये क्वेश्चन पास्ट में पूछा जा चुका है कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन हमारी कंट्री में डेवलपमेंट का काम करती है बॉर्डर एरिया में, नहीं। अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार और श्रीलंका में भी इसके द्वारा काम किया गया है। बनाया गया था इसको सेवंथ May नाइनटीन में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, फाउंडर इसके जवाहरलाल नेहरू जी थे, parent organisation ministry of defence है आज की डेट में। एक टाइम पर ऐसा था जब यहां पर फंड जो था इसको ministry of road transport and highway से मिलता था, आज के डेट में कंप्लीटली ये ऑर्गेनाइजेशन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती है। तो इसके द्वारा जो मोटो है वो भी है कि हम लोग सब कुछ अचीव कर सकते हैं, everything is achievable through hard work, यानी कि हार्ड वर्क के थ्रू आप लोग सब अचीव कर सकते हैं। यानी कि आप लोगों के लिए मोटिवेशन की एक कोटेशन भी आप लोग यहां पर देखने को मिल जाती है। आज की डेट में इसके डायरेक्टर जनरल कौन है, आप लोगों को उनका नाम बताना है, तो जिसकी वजह से यहां पर यह पूरा आर्टिकल सामने है। I hope कि आप लोग अब इसको समझ गए होंगे कि पूरा मुद्दा क्या है यहां पर। अब आप लोगों के माइंड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। सगोली ट्रीटी कहां से निकल कर आई उसके बारे में भी आप लोगों को बता दिया, किस किस के बीच में कब कब साइन की गई ये भी आप लोगों से। तो देखिए आप लोग जो बोलते हैं ना हिस्ट्री का क्वेश्चन निकल कर आ गया, कहीं कभी पढ़ा भी नहीं हम लोगों ने किताबों में, तो नॉर्मली चीजें ये होती हैं कि हमेशा सारी चीजें जो होती हैं ना वो करंट की होती हैं, बस बैकग्राउंड हिस्ट्री उठा लेते हैं ये। तो अगर इस तरीके से आप लोग अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करोगे तो कभी भी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। तो हमेशा करंट पढ़िए और करंट में जाकर बैकग्राउंड देखिए, तो इससे आप लोग चीजों को अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे। तो ये था यहां पर कंप्लीट इस आर्टिकल का डिस्कशन।
आइए अब आज का मैं बेस्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो मैंने आप लोगों से बोला था कि सेकंड वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। गोबी डेजर्ट के बारे में आप लोगों से बोला गया था, तो बोला जाता है कि सदर्न चाइना और नॉर्दर्न मंगोलिया में आप लोगों को ये रीजन देखने को मिलता है। दूसरा बोला जा रहा है यहाँ पर काफी दून्स, माउंटेन्स और रेयर एनिमल पाए जाते हैं, जैसे स्नो लेपर्ड हो गया और इसी के साथ में यहाँ पर ये बैक्टीरियन कैमल हो गया। लेपर्ड तो आप लोगों ने देखा होगा जो यहाँ पर बेसिकली जो बर्फ वाले एरिया में पाया जाता है, बाघ जैसा आप लोगों को देखने को जो मिलता है। बेसिकली बैक्टीरियन कैमल आप लोग देखिए, ये दो इस तरीके की जो ठाठ होती है इसके ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये क्वेश्चन पास्ट में पूछा जा चुका है कि ये कहां पर पाया जाता है, तो ये गोबी डेजर्ट के अंदर यहां पर पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, यहां पर मंगोलिया हो गया और यहां पर चाइना हो गया। तो सेकंड स्टेटमेंट यहां पर सही है, फर्स्ट गलत है, क्योंकि मैंने वहां पर लिखा है नॉर्थ मंगोलिया और साउथ चाइना, जबकि यहां पर क्या है नॉर्थ चाइना और साउथ मंगोलिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं। वैसे कई बार आप लोगों को बता चुका हूं कि मंगोलिया जो है वो रसिया और चाइना के बीच में सैंडविच है, तो उसके बेस पर भी फर्स्ट स्टेटमेंट आप लोग बोल सकते थे सही है या फिर गलत है, क्योंकि यहां पर आप लोग क्लियरली उसको समझ सकते थे, ठीक है। तो यहां पर यह हो गया पूरा क्वेश्चन का आप लोगों का आंसर। तो ये था पूरा आज का हमारा डिस्कशन। तो दो पार्ट में डिस्कशन हो गया। देखिए रीजन थोड़ा सा ये भी है, इंटरनेट की प्रॉब्लम रहती है, एक पार्ट में उतना ज्यादा अपलोड करना काफी ज्यादा टफ पड़ जाता है, और थोड़ा सा दो पार्ट में रहता है तो मुझे भी थोड़ी सी आसानी हो जाती है, क्योंकि वहां पर ये लगने लगता है साठ मिनट हो गई यार, ये हो गया। अब यहाँ पर आसानी से मैं इसको थोड़ा सा जितना भी डिटेल में पढ़ा सकता था उतना डिटेल में मैंने आप लोगों को पढ़ाया। वहां पे पचास मिनट से ऊपर जाते ही रोने लग जाते हैं बच्चे कि सर इतना लेंथी लेक्चर बना दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो इसीलिए कोशिश जब भी कोई डिटेल में मुझे पढ़ाना हुआ करेगा तो उसको अलग से टॉपिक को निकाल लिया करूंगा मैं, ठीक है। तो आप लोग उसको अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं और आप लोग भी उसको लंबे समय तक फिर याद रख पाएंगे डिटेल में हिस्ट्री के साथ में। सारे लेक्चर की पीडीएफ यहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, एक जगह इकट्ठी आप लोगों को मिल जाएगी। मेरे साथ में फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर पर सब जगह कनेक्ट रह सकते हैं। सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएंगे। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।